प्रोग्राम अंतर गत्तो घणीबदी वार आपने घणीबदी वार्तो करता जो है जिए एक बे नवा कंसेप्ट थोड़ाक ध्यानमा आवे आछेके जेने आपने सोशिल सेक्टर मां इंटर्ड्यूस करी शक्ये ए तरफ विचारी शक्ये और आपने विचारवानी आपने वनारे काम करी शक्ये तो वेरियस टाइप्स ओप जे बिजनेस चे एमाए ने सिस्टम तिंगिंग अने डिजाइन तिंगिंग ना नाम थीके छे ना आपने एने लोजीकल प्रेंबग नी रिते जोता होई चे के कोई एक स्पेसिफिक इंपेक्ट आपने जोहिए छ आपने विचारियू छे तो सेट ओफ एक्टिविटीज सु होई शके एक्टिविटीज माटे इंडिकेटर सु होई शके कि आपने ड्रैक कई दीते कर्शू पण इए आखू प्रोसेस कई रिते चाला चे ना कई रिते डिजाइन तिंगिंग ने सिस्टम तिंगिं ती आपने समझ चू अने वास्तविक जीवन मा एनी जरूर शाम आटेच है एपन आपने समझी शू नमश्कार आप सभीको मेरा नाम बरून दीवान है मेरे साथ अधित्य है हम लोग स्पी जान मुंबई से आए हम लोग सेकेंड एर एंबी स्टुडेंट है तो सबसे प्रे त मुंबई के महराश्य में जो स्कूल्स है वहां पर इसका छोट असर प्रोजेक्ट किया है तो उसके थ्रू आपको आपको आज एक्स्पेंड करेंगे उसके पहले हम सिस्टम सिखेंगे और उसके लिए एक वीडियो है यह वीडियो बिसिकली है जो पैस्टिस है जो डिली यूज करते थे खेद वगर में उसको जब अमेरिका में पहली बर यूज करना चालू किया तो उसके करण क्या क्या हुआ है तो थोड़ा ध्यार से समझेगा प्लीज किरमा आखे में एक्स्पेंड करेंगे इसको यहां तक समझ मैं सबको थोड़ा यह मलेरिया का जो आउड़ ब्रेक हुआ है उसके लिए डबलो एचो को इन्होंने पूछा है यहां गे दिए कर दो कर दो कर दो कर दो कि डीडीटी का इन्होंने बताया बैसिकली कि सिर्फ एक एफेक्ट नी था मलेरिया काम नहीं हुआ लेकि उसके कारण से घर के च्छत गिने लगाए थे क्योंकि जो पूरा सिस्टम सिंगिन में लगता है कि डीडीटी यूज करने से यह मच्छड को तो मार उसके साथ जो होते हैं जीव जन्तू उसको भी मारा जिसके करण से परसाइट खतम हो गए और यह परसाइट च्छत में रहते थे तो यह एक रिजल्ट आया तो एक इंप्लीमेंटेशन एक हमने आंसर लिया डीडीटी यूज करने का उसके करण से दो तीन रिजल्ट्स हारे और देखते आगे यह उन्होंने बताया कि लेली कि डीडीडी से वास्प खतम हुए यह वास्प खतम हुए तो जो चाहत में रहते हैं उनलोग बांडने लगे और यह केटपिलर जो खापरा रहता है उसको कंजूम बने लगे उससे चाहत वीख हो गया चाहत बिने लगा तो एक हमने देखा चर्किनी लगे फिर बताया कि उसके साथ-साथ जो छिप्किलिया होती है वो भी खेत्वेट में खाती है तो छिप्किली में भी डिडिटी जो पेश्टी साइड था उसका कंसेक्टेशन बढ़े लगा और यहां लिजर जो कषिप्किलह होती है उनको खाती लिर्क था श्चिप्किलियां बढ़की खका कि मढ़ने लगी का अगर विल्लिया एक से कम होगी तो चुए चुए मरेंगे पछेमे माल左ह कुखव छेमे कारण तो फ्ले भी जो महा महारी बढ़ने ह één तो फिक खड़ी उन्झोंने घाइड्रीयों को ईयरड्रॉप किया उन्होंने ताकि वहां पे जो गणी सतर्ड न एक ऊछिषण तीन टीन तपर ठीकिंग होती है क्ड़ीनल तिर फिर सिस्टम सेच्ट किया गता जाता है प्र दिझेंध्ट Supreme तो हम जो भी कोई चीज को एक सोचते हैं तो हमें उसका impact हर एक community हर एक चीज हमारे आसबास जो उसके impact कर सकती है उसके बारे में सोचना पड़ेगा इसी को system thinking कियाते हैं कि सब चीजे आपस में connected है everything is a system यह होगा system thinking दूसरा चीजा आता है design thinking design thinking कि कोई problem है जिसको problem है मैं उससे समझूं कि आपको क्या problem है जैसे malaria की problem है तो मैं जाती हो सकता है कि मैं dvp ला यूज करता मैं एक बच्छा दानी लगा देता तो वो भी एक तरीका है उससे भी problem solve हो रही है लेकिन मैं उस problem को कहा solve कर रहा हूं जहां वो problem exactly है और उस customer जो जो problem feel कर रहा है वो उसके बारे में जहां सोचता है यह हमी है design thinking तो design thinking और system thinking से main part यह है कि system thinking हम पूरे बड़े lightscape यह हैं कि पूरे बड़ी picture को देखते है problem को solve करने के लिए लेकिन वही हम design thinking पे जाएंगे तो हम छिपी छुपी चीज़ा देखेंगे कि अच्छा इसमें यह चीज में यह दिक्कत आ रही है तो हम इसको के सखीक कर सकते हैं अगर मानी जे यह phone है phone में जैसे पहरे दिक्कत हो दी थी कि एक phone में दो SIM ने कलते थे तो हमको बहुत सारे phone यूज करने पड़ते थे तो उसका एक solution यह था कि उनना दोनों में की SIM दा दिये अब यह चोटी सी intervention है जिसके जर से मेरी बहुत बड़ी problem सौल हुए मैं को multiple phone रखने नहीं पड़ रहे हैं यह मैं को बार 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 बहुत सारे number नहीं रखने पड़ रहे हैं तो यह तरीका होगा design thinking का तो यह design thinking में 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 यह है कि हमको customer से जाके जिसको problem है वह route पे जाके बात कर दी है उससे और उसे पीच्छना है उसे बार बार इप उसने की इस problem को हम कैसे कैसे नहीं पुछना है अपना भी दिमागर दाना है यह problem को हम कैसे हटा सकते हैं और eliminate कर सकते हैं करना के नचिण होई, यहें सिर्गता गार मुता, आछ अग फैसलिक हम के मिन्सकीप चीन्डीक है। के लिंक तो याती सुढड है, थे फ्रोटाइप की एक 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 सराथ गोटाइप गिरें। तो थो भाई बिच प्रॉजेक्ait में झी चैंग हो? अपकर आपकर काल किमाल नीज को सबुषने के लोगैर utan की बात करें दो कि मैं खाए तो आपकर्ण हो किए एक को खालोग किए तो बेप दम्य कहीं मुझेज से लोग्ट messaging तुम्हें क्या करना है क्या चाहिए तुम्हें लेकिन जो पुरा डिजाइंटिंग में एपर्थाइज मतलब आप अपने आप वो उनकी जग में रख के देखिए तो सुनना किसी की बात को सुनना बहुत अच्छी चीज है कि जब अपना सॉलुशन प्रॉप्ला मत आ रहा है उनके डुप्ला में अपने बल्चे के बारे में, तो अपने को कैसे उसको रिसीव करना है क्या चीज come रुख करना है क्या वो डवा रहें कैसे झ्यान देदा है कोई समझे बढ़ा आज आता इनाइटिकिंग में कि आप कोश्चक कैसा पुछे हैं उसको कैसे दीख रहे हैं ताकि आपको में प्रॉब्लाप में समस्या का अपिरेंस कमने पता चलिए कोई मार्स दुखी इचे है एनों दूख जोई कोई भी आगर सवाल हो तो जरूर पूछेगा सेकेंड सेप हमारा आता है डिजाइन थिंकिंग में डिफाइन जब हमको पता चल गया कि दिक्कत क्या है हमने बहुत सारे सवाल पूछ लिए तो अब हम प्रॉब्लम को डिफाइन करेंगे क्या प्रॉब्लम ये है कि वो बच्ची टिफिन नहीं लेके जा रही है क्या प्रॉब्लम ये है कि वो बच्ची न्यूट्रिशनल खाना नहीं खा रही है क्या प्रॉब्लम ये है कि वो अपने दोस्तों के साथ बैट की खाना नहीं खा पा रही है बहुत अलग-अलग तरीके से देखने की चीज़े हैं इसको तो आपको बैट के उसको डिफाइन करना पड़ेगा कि मैं इस प्रॉब्लम को किस तरीके से देखता हूँ या इस प्रॉब्लम को किस तरीके से मैं सॉल करने के कोशिश कर सकता हूँ आप उस तरीके से उस problem को define करेंगे जैसे कि हो सकता है आप खाने को ना बदल के उस टिफिन में अपने classroom में जो जगा बैठते हैं उसको बदल दे वो एक experience को बदल दे हो सकता है teacher involved हो उसमें हो सकता है आप कुछ उसमें games डाले या ऐसी कुछ चीज़े डाले कि वो खाने खाने का experience जो है वो change हो जाए तीसरा stage होता है ideate का जब आपने problem define कर ली अब उसको solve करने के कितने कितने अलग अलग तरीके हैं हो सकता है कि वो problem दस या बारा तरीके से solve की जा सकती हो लेकिन हर चीज visible नहीं होती मतलब हो सकता है पहली problem में जो पहला तरीका लगा रहा हूं उसको solve करने का वो बहुत ज़ादा महंगा हो मेरे पास इतने पैसे नहीं है लेकिन आप उस idea को ज़रूर लिखेंगे एक बार एक बार उसको analyze करने के लिए उस एक बार उसको धंग से सोचने के लिए उस सारे idea जितने आपके दिमाग में आते हैं उस सब लिखने जरूरी है फिर आता है prototyping prototyping में क्या होता है कि आपके आसपास जो भी चीज़ें आपके पास पड़ी है आपने एक idea final किया या दो, तीन या चार idea final किये उसके बाद उसके आपने prototyping करी prototyping क्या है कि आसपास जो भी चीज़ें आपके हैं जो आसानी से available हैं उससे एक physical model बनाना physical model मतलब जो आप देख सकें जो मैं अगर किसी को दिखा हूँ तो मैं को बिना संजाए या बिना कुछ जादा बताए वो समझ जाए कि मैं बनाना क्या चाहता हूँ आगे बले ही वो prototype working ना हो ज़रूरी नहीं है वो working पर उसको देख के मुझे पता लगना चीए कि मैं आगे क्या बनाने वाला हूँ उससे क्या होगा कि हमको feedback विलेगा और हम अपने जो model है उसमें और improvements कर सकते हैं और finally हम उसकी तरफ बढ़ सकते हैं कि ये testing की तरफ कि फाइनल अपने prototype को improve करके टेस्ट करके फीडबैक लेके एक working model बना सकें इसको further हम बहुत large scale पे जैसे बहुत सारे बनाने हैं एक बनाए आप 100 बनाने हैं तो हम उसकी वायबिलिटी या उसको कैसे बनाया जाए वो आगे देख सकते हैं लास्ट में हो गया टेस्टिंग आप कस्टमर्स के पास जाएंगे जो भी आपके स्टेक होल्डर्स हैं जो उसको यूज करने वाले हैं उनको दिखाईए उनसे पूछिए कि क्या क्या इसमें माई इंप्रूव्मेंट खुद से कर सकता हूं कि अधि गणिवार दुगाए लिडेलोड सीथ नारोली सेट इसे बात तरहें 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 जो ने मंदवर लाहेज़ें काम मंदवर हो ने हैं कोई काम सारू तरशे नहीं थाये, अगले मोटा बगेजिया ग्रोव तटकी जे अज्वार वीजो प्रश्नी ही आवे, कि एमना जे टीम लीडर्स हैं, एमना जी दर्स आमोले तो केमानो भावार्थी छे, कि हाज जे प्रोग्राम छे अपड़ा संसागिया कामने अनुदक्स तो अखें पर तमारा घ्रोशमाट निवार्थिचे छे ज़िए, दरेख दिए उधर अब लागण लागव परेचे, नहीं बहा समन वाद करता हैं, कि आम बिज़ मोडेल माँ प्रूआ लागव परेचे, को एमन सारू बिज़ करवो होगे, तो एमाँ मोडेल लागव परे तो केवानों भुवाद चीज है कि आपड़ी मासे चीजों काई केवेसे भी सेवाद जे काम करी लिए आजकी एक आपने एक स्पीड आपका माँटे अपने एक साली बातो है कि आपको माई भी संदोग वसाहत आपड़ी साथ है जोड़ाई गया तो माँटे हुप मैं हायर करवाद जीज है जो हायर नहीं था कारी अपड़ा माँटे छाथ हुदान जावित है तो तो यह रिजा समय स्पटा जीह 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 या एक पाची विजीएट वार्ची आपड़ेजिए बागोके कि यहां बें कि यूजर चेर अपलों यूजर ओंड ले इंकरेस्ट कारूं के अपनी दो कोई काम्पीन चापने कुछ बर्दक्शन करी अदिए तो अपने ए लिए इसे बड़ा था प्र फूजर के अवादफ पर शुचमर्स की वादब आपना अमनों का लिए वादफ से ला पगड़ों, आई कुझा आचे समय दुआ पटे मेर भुजा हम भुजाओं तो एही जरूर याद सो जे के खावा माटे सारो को तो अंतर गृष्टी सुख के आपनी के धारीग ने ग्यानाफपत स्वास्टाने अविकास माटे फुर्सर तुछ को दुछ को दुछ को दुछ क जरूर तो आजही मेर अज़ शिती साथी का आपने समझमा तो एविस जरूर जाए के माई कोई टूपरी जनौमा जरूर नी तो आपनी जरूर या थाओं अफरेश्म प्रेश्मेश्म दुछ को देशए तो एसाही मत के संदुरस्वाराक का थे सावाजिक रिते स्विक्नो वोन कि नियू प्रहु आपण 122 आजिर अणे तो कि मनुकों के अपनी जैनिं़ करें अगे अपनी जैनिऊ चाहिए करें कारें आजी करें दूको बढ़े तो यहना ऑप्रह अपने अंत्युने खुड़ा अपने अची अंत कर अपने अो भाल पर आजी घर आ हुए तो थो झालो के पक्ता वार्ष लांच परकर्णनस्ताइ अने इत्टाइन कोय तरह इंड के अपया हैं किया इत जारत वुबु कि संधानже कर आप एपודה ने डियंकरीश आपने maladim हाँ एंपली मेंटेशन में अंगर अधिसार में भी लग्या है कर दो एंपली में अभी लग्या है झाल झाल